अगर धनवंतरी की पूजन करता है धन तेरस के दिन कार्थिक महिने में पढ़ने वाली सुन्दर त्रियोध शीति थी को जो धनवंतरी की पूजन करेगा उसके घर से लच्छमी कभी बाहर नहीं जाए भगवान विश्णु कहते हैं सुनो किसान मैं आपको धनवंतरी पूजन का विधान बताता है भगवान कहते हैं किसान कि सुन्दर कृष्ण पक्च की त्रियोध शी को कार्थिक के महिने भगवान देव का पूजन धनतेदिस का पूजन माना जाए सुनो किसान एक सुन्दर भूमी पर देशी गाय का गोवर से लीपन करकर अगर गाय का गोवर ना मिले सुन्दर जल से लीपन करकर वहाँ एक सुन्दर चोक को पूर कर आप सभी को ग्यात होगा कि चोक फूर्णे में रांगोली का प्रयोग नहीं होता है। आप ल्लोगों को मालूम होगा चोक फूर्णे में आठा और हल्दी का प्रयोग होता है। काई का प्रियूग होता है आते वर हल्दी कर्यों होता है क्योंकि आठा सम्रक्ध्धी को बढ़ाता है लचमी द्यीने तुरह को बढ़ाने वाली हल्दी होती इसलिए जब झोग पूरा जाता है घूमी पर तो चौप पूर तयसा में शकुत का प्रयोक करते हैं थोड़ा सा चावल का दाना या गेहूं का दाना रख दिया जाता है उसके उपर एक सुन्दर चवकी एक चवरंग पाटा रख दिया जा भगवान विष्णु बता रहे हैं किसान को दन तेरस के पूजन का और जो भगवान विष्णु ने बताया है वहीं पूजन का वर्णन आप दोक्सरवण कर रहे हैं जो विधान भगवान विष्णु बता रहे हैं उसके हिसाब से उसके अनुसार आप लच्चमी का पूजन भंतेरसका पूजन कि चोकी लगाएं चवरंग लगाएं पता लगाएं उस पाठे पर एक सुन्दर लालवस्त्य धारण कर से लालबस्त्य विचहा दें संदरिक षाली ले उस थाली पर कंकूंसे रोली से कंकूंसे गिला करकर स्वस्तिक का निर्मान करकर स्वस्तिक का निर्मान करकर घर में अगर चांदी का सिक्का हो अगर चांदी का सिक्का नहीं हो चांदी का क्वाइन नहीं हो तो अपने घर का एक का सिक्का दो का सिक्का पांच का सिक्का दस का सिक्का जो भी आपके घर में हो वो क्वाइन ल पर फिर उसका इस्मर्ण करें, आटे के साथ दिये बनाएं, एक ठाली में, एक पलेट में धकलें, घी के दिये बनाएं, और उसमें सुन्दर बाती को लगाएं, ध्यान दीजिएगा, इसमें जो बाती लगेगी, वो लंबी बाती लगे, लच्मी जी की फूजन में जितनी भ दिये लगा दें साथ, साथो दियें को परजुलित कर लें, प्रगट कर लें, एक दिया तेल का लगा दे, तेल का जो दिया लगाया है, जहां पर आपने सिक्का रखा है, वाइन रखा है, उसका लेप टेंड, मतलब आप इसे बेटे हो, तो आपका सीदा हाद, कि और आप तेल का दिया लगा दे, और जो साथ दिये आपने लगाए है, वो लचमी जी के राइट हैंड, मतलब आपका लेप इंड हो गया है, लचमी जी का राइट हैंड, आपका लेप आपका उल्टा, वहाँ पर साथो दिये, जो आपने परजुलित करे हैं, प्लेट मेरे, अभीर, गुलाल, चंदन, मौली, लाल धागा, मौली, अमर बिल के तुकडे, कमल गटे, हल्दी की गाट, सुन्दर भाव में उसको रखे, जल का पात, सुन्दर आनन्द से, जो क्वाइन चांदी का और देशी क्वाइन आपने जो रखा है, उसका जल से पूजन करूए। लच्मी पूजन का समय अलग-अलग होता है, पर धन्तेरस की पूजन का जो समय है, वो प्रदोष काल से प्रारम हो जाता है, तब से प्रारम हो जाता है, प्रदोष क्योंकि शिव के द्वारा निर्मी थे, लच्मी पूजन का, महरत, क्वाइन का पूजन करें, कंकू आधि कर लुए और उसको लपेट प्हले चांडी का सिक्का लपेट रहें पिर रेसी शक्का लपेटा लखने यह कि थाली में उसको रख लें फिर वापिस उस्तथ चल का छीटा दे कर उसका पूजन ंपर हल्दी, रोली, मौली, चंदन आदिक लगा कर सुन्दर भाव से चावल को हल्दी में भिंगो लें और पीले चावल करकर उल्टे हाथ में चावल लेकर माता लच्मी के उपर जो दोसी के रंखे में साथ में जब चावल छोड़ते जाएं तो गणेश जी का भी स्मरण करते है हे रिती सिद्धी के दाता श्री गणेश जी महराज आप हमारे यहां पर सदा माता लच्मी को लेकर कुवेर भंडारी को लेकर सदा विराजमान रहें नारायन को लेकर सदा विराजमान रहें चावल छोड़ते जाएं और बाबा से विंती करते जाएं माता लच्मी से जब चावल पूर्ण छोड़ने में पूजन पूरी तरह से हो जाए तब महराज साथ सुन्दार आनंद से अमर बेल के तुकड़े अमर बेल प्रेचqual पठी जलती हैए उसमें पत्थे नहीं होते है और किसी भी विरक्षापर ड्ली रह थी वो अमर बेल प्रेल लचमी पूजान SAYSंरध्धि के लिए मकान के मोहरत के समय पर ग्रहप्रवेश के समय पर हुथफ पहुत ना करते जैसे अमर वेल बिना पाणी पढ़े भी किसी भी विरक्षपर डाल दी जाए पनपती जाती बढ़ती चली जाती अमरे घर में बेभाव लच्छमी बढ़ती जाए अमर वेल के साथ तुकडे कमल गटे साथ हल्दी की गठान साथ माता लच्षमी को समर्पित करों दोनों हातों में हल्दी पिसी हुई लीजिए और माता लच्षमी के उपर उसे चड़ाना प्रारम कर दीजिए साथ बार पिसी होई हल्दी वो सिक्कों पर चड़ा दें अपनी मनों कामना करकर अपने घर में माता लच्छमी को गडाजमान कर दें जब हल्दी पूर्ण चड़ जाए, हाथ में कुंकू ले लीजिए, रोली ले लीजिए, उस रोली कुंकू को भी मातालच्मी को समग दित करें, तब इसके पश्चात सुन्दर जो भी घर में मीठान हो, मीठा हो, नहीं हो, शक्कर हो, गुड़ हो, मिश्री हो, जो भी आपके अपास में हो, खड़ी सकतर हो, वो भगवान को मातालच्मी को भोग रग देजिए, अगर कुछ मीठा बना हो, तो मीठा रग देजिए, मारा रजम, घर में संपोन पूजन करकर, आपके घर में जो देवालाय में भगवान बेठें, उनका भी पूजन करिए, पूजन करने के बश्याद, आप मातालच्मी से निविदन करिये है, मा, आप हमारे सदा विराजमान हो, अज धन्तेरस से, रूप चवदस, अमावस्या, एकम और दूज, ये पांच दिन तक दीपावली का पर्व मनाया जाता है, दीप महुस्व मनाया जाता है, पूजन करने के बाद, जो साथ दिये, आपने प्लेट में रखे हैं, ठाली में रखे हैं पूजन के लिए, घी के उन साथो दियों से मातालच्मी की आरती उतारी है, उन साथो दियों से मातालच्मी का पूजन करिये, मातालच्मी से विंती करिये, कि मां हम आपके पुत्त रहें मां आप हमारे घर का रस्ता भूल गई हो मां हे वे वह लच हमिए धनलच में संतान लचमी है मां लचमी है दहने लचमी है आप हमारे घर में विराजबार, साथ दीप जो परजुलित करें हैं, उससे माता की आरती उतारिए, फिर माता को जोली पसार कर, प्रणाम करकर भूमी पर नमन करो, जब जोली पसार कर प्रणाम करें, जोली को अपनी और गिरा लें, और माता को नमन करकर, जो साथ दिये आप पर ले जाकर जिसे घर के हॉल में, एक रसोई घर में एक जहां पर आप लच्छमी रखते हो उस इस्थान पर एक घर के द्वार के पास में, एक तुल्शी के क्यारे के पास में ऐसे अलग-अलग साथ इस्थान पर उन दीप को रख दिया है एक भगवान का जहां पूजन हुआ है लच्छमी की जहां राद न करिए एक दीप वहाँ पर भी रखा जाए जो तेल का दिया लग रहा है उसके पास में, फिर कहेंगे तेल का दिया माता लच्छमी के उल्टे हाथ पर और घी का दिया माता लच्मी के सीधे हाथ मतलब जो सिक्के आपने रखे हैं उस सिक्के का उल्टा हाथ तेल का मतलब आपका सीधा हाथ होगा जहां तेल का दिया रखाएगा और जहां आपका उल्टा हाथ होगा जहां परगी का दिया रखाएगा माता जी का सीधा होगया कि भगवान विश्णु के साथ मिराज्मान ओ पहाठ नरेन के साथ में हमारे 사दा विराज्मान ओमा ऐसी कृपा कर वाराज माा से मिंति करकर बड़ा उस्सह बड़ा उमंग बड़ा आनंद रखना ये भाव रखना घर में भगवान विश्णु कहते हैं किसान से दीपा है वहां आटे और हल्दी का प्रियोग करते वे रांगोली बनाएं पूरा आपको प्रैक्टिकल करके बताया गया है इसलिए आप वीडियो को जरूर शेयर करें जिससे ओर लोगों को भी लाप राप्त हो दीवाली का पूजन कैसे करना है तीन दीपक का महत्व क्या है जो कमल गटा डाल करके लगाया जाता है बातिक की सोर रखनी चाहिए तेन दीपक किस तरह से प्रजूलित किया जाता है यम का दीपदान कैसे करें संपून आपको इसी चैनल के माध्यम से प्राप्त होते रहेगा वीडियो पूरे प्रैक्टिकल के साथ इसलिए चैनल को स्क्राइब करें हरर महादेव श्री शिवाई नमस्तूब्यम